हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल STUDY MITRA में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे इस चैनल पे हिन्दी साहित्य के इतिहास से 20 क्वेश्चन आ रहा है डेली, कभी-कभी तो ज़्यादा भी हो जाता है क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बता दूँ कि ये जो भी क्वेश्चन मैं लेके आ रही हूँ आपके लिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और अभी जो मैं स्टार्ट की हूँ बिल्कुल शुरुआत से स्टार्ट की हूँ। पिछली वीडियो में मैं जो कुछ भी डाली थी बिल्कुल बेसिक नॉलेज डाली थी। बेसिक नॉलेज यानी कि कहे कि जो जानना चाहिए हिंदी से रिलेटेड वो काफ़ी था उसके लिए, और आप सभी अच्छे से जान गए होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए बने हैं और उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो जल्दी से हमारे उस वीडियो को देखिए बेसिक नॉलेज के लिए। और अगर आप शुरुआत से पढ़ना चाहते हैं हिंदी, यानी कि अच्छे से पढ़ना चाहते हैं नेट के लिए, जेआरएफ के लिए, सुपर टेट के लिए, कोई बहुत ही अच्छे टीचर के लिए, या फिर UPSC के लिए, या फिर BPSC के लिए, तो आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से हिंदी जानना होगा। तो इसके लिए क्या है, आपको शुरुआत से पढ़ना पड़ेगा। और अभी मैं जो वीडियो लेके आ रही हूँ बिल्कुल शुरुआत से लेके आ रही हूँ, ठीक है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कीजिए और हमारे वीडियो को देखिए भी। तो चलिए, अभी तक हम लोग जो पढ़ रहे थे, हम लोग का जो पहला चैप्टर स्टार्ट था हिंदी भाषा और उसका विकास, तो अभी तक हम लोग उसमें 50 क्वेश्चन कर चुके हैं और आज हम लोग शुरुआत करेंगे 51 नंबर क्वेश्चन से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, हिस्टोरिकल ग्रामर ऑफ अपभ्रंश के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक कौन हैं इसकी बुक के? डॉक्टर याकोबी हैं, या फिर डॉक्टर ग्रियर्सन हैं, या फिर डॉक्टर कीथ हैं, या फिर डॉक्टर तागारे हैं। तो कौन है? इसका ऑप्शन नंबर जो है डी सही हो जाएगा, पहले से इसमें टिक लगा हुआ है वैसे, डॉक्टर तागरे, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही है, डॉक्टर तगारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर नामवर सिंह के अनुसार अपभ्रंश के कितने भेद हैं? तो डॉक्टर नामवर सिंह के अनुसार अपभ्रंश के कितने भेद हैं? दो भेद हैं, तीन भेद हैं, चार भेद हैं या पांच भेद हैं? तो आपको बता दूं कि डॉक्टर नामवर सिंह के अनुसार अपभ्रंश के जो भेद हैं ना, वह दो भेद हैं, ठीक है। कौन कौन से भेद हैं? तो भेद है वह पूर्वी और पश्चिमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश में राम काव्य के प्रथम कवि कौन है? तो अपभ्रंश में राम काव्य के प्रथम कवि कौन है? र-, रघु हैं, या फिर देवसूरी हैं, या फिर स्वयंभू हैं, या फिर जिन पर्वतसूरी हैं। तो इसके सही ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, स्वयंभू। अपभ्रंश के राम काव्य के प्रथम कवि जो माने गए थे अपभ्रंश में वह थे स्वयंभू, ठीक है। अभी तक हम लोग ज-, अभी जो स्टार्ट किए हैं पढ़ना, तो स्वयंभू का बहुत बार नाम आ चुका है। इससे पता चलता है कि स्वयंभू जो है बहुत पहले से ही कवि थे। और हम लोग जा-, हम लोग को पता भी है कि स्वयंभू जो है, स्वयंभू को बहुत कुछ बोला भी गया है, अभी तक हम लोग देखे भी हैं और आगे भी बहुत बार इनका नाम देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
सौराष्ट्री या नागर अपभ्रंश का संबंध है, तो सौराष्ट्री या नागर अपभ्रंश का किससे संबंध है? राजस्थान से संबंध है, बिहार से संबंध है, महाराष्ट्र से संबंध है या फिर गुजरात से संबंध है? तो इसका जो संबंध है सौराष्ट्री या नागर अपभ्रंश का किससे संबंध है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुजरात से। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही है, गुजरात से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पचासी अपभ्रंश एक, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पचासी अपभ्रंश का एक और नाम है। पचासी तो उनका नाम है ही अपभ्रंश का, इसके अलावा एक और नाम है, तो वह कौन सा नाम है? ककई नाम है, लाटी नाम है, सौरसेनी नाम है या फिर दर्द। इसका सही ऑप्शन जो ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा, ककई। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करते जाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश में कृष्ण कथा का सूत्रपात किसने किया? तो अपभ्रंश में कृष्ण कथा का सूत्रपात किसने किया था? पुष्पदंत ने, स्वयंभू ने, हरिभट्ट सूरी ने या फिर विनय चंद्र सूरी ने? इसका सही ऑप्शन जो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, स्वयंभू ने। अपभ्रंश में कृष्ण कथा का सूत्रपात जो किया गया था वह स्वयंभू के द्वारा ही किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमिलित करें, सुमिलित करें। यहाँ अपभ्रंश के कुछ ग्रंथ का नाम दिया गया है। ये टोटल जो ग्रंथ है, टोटल अपभ्रंश के ग्रंथ हैं और इधर इनके लेखक का नाम दिया गया है, कौन से लेखक की कौन से ग्रंथ है, यही सुमिलित करना है। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन होता है, इसमें लगभग चार क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं हमारे। तो चलिए देखते हैं, वर्ण रत्नाकर के रच, रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार कौन है? तो इसका जो रचनाकार जो है ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा चार, ज्योतिश्वर ठाकुर। ठीक है, तो इसका यानी कि ए का चार मैं यहाँ लगा भी देती हूँ। फिर है कीर्तिलता। कीर्तिलता किसकी रचना है ये हम सभी जानते हैं, अच्छे से जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं। कीर्तिलता किनकी रचना है? तो ये विद्यापति की रचना है, यानी बी का तीन, बी का तीन। ठीक है, तो अब ऑप्शन में देख लेते हैं थोड़ा सा कि कौन सा है। ए का चार और ए का क्या था चार, बी का तीन। तो ए का चार ज्योतिश्वर ठाकुर वर्ण रत्नाकर, बी कीर्तिलता के रचनाकार हैं विद्यापति, यानी कि बी का तीन। तो किस ऑप्शन में ए का देखते हैं, चार वाला ऑप्शन किसमें है, इसमें मिल रहा है, यानी कि डी लगता है कि हो सकता है। उसके बाद दो भी देख लेते हैं, कीर्तिलता का क्या है, विद्यापति है, तो इसका बी का तीन है, तो बी का तीन देख लेते हैं, इसी में मिल रहा है। अब देखते हैं अपभ्रंश काव्य यात्री, अपभ्रंश काव्य यात्री किनकी रचना है? तो यह जो रचना है, यह रचना है इसका लालचंद्र गांधी जी की रचना है। ये अपभ्रंश काव्य यात्री जो है रचना लालचंद्र गांधी जी की रचना है, यानी सी का दो, सी का दो है।
फिर है सिद्ध हेम शब्दानुशासन। हम लोग सभी जानते हैं शब्दानुशासन किसकी रचना है, तो यह हेमचंद्र की रचना है, तो यह हो जाएगा डी का एक। तो ऑप्शन नंबर देखिए इसमें तीन का यानी सी का दो इसमें दिया गया है और डी का क्या था, एक था, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही होता है। यानी वर्ण रत्नाकर की रचनाकार थे ज्योतिश्वर ठाकुर, फिर कीर्तिलता के रचनाकार हैं विद्यापति, फिर अपभ्रंश काव्यत्रय की रचना है लालचंद्र गांधी और सिद्ध हेम शब्दानुशासन की रचना है हेमचंद्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहारी, बंगला, असमिया और ओडिशा भाषाओं का विकास अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? तो अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? मागधी में हुआ है, अर्धमागधी में हुआ है, पैचासी में हुआ है या फिर शौरसेनी में हुआ है? तो बिहारी, बंगला, असमिया और ओडिशा भाषाओं का विकास अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? तो इसका विकास जो हुआ है ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, मागधी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्धमागधी अपभ्रंश से हिंदी के किस रूप का विकास हुआ है? अर्धमागधी अपभ्रंश से हिंदी के किस रूप का विकास हुआ है? पश्चिमी हिंदी का विकास हुआ है, पूर्वी हिंदी का विकास हुआ है या फिर गुजराती हिंदी का विकास हुआ है या फिर कश्मीरी हिंदी का विकास हुआ है? तो अर्धमागधी अपभ्रंश जो हुआ है ना हिंदी का विकास, यानी कि पूर्वी हिंदी, हिंदी के रूप में जो विकास हुआ है पूर्वी हिंदी का हुआ है। ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पश्चिमी हिंदी, पंजाबी और गुजराती का विकास अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? तो अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? मागधी में हुआ है, पैचासी में हुआ है, शौरसेनी में हुआ है या फिर ब्राचंड में हुआ है? तो किस में हुआ है? पश्चिमी हिंदी, पंजाबी और गुजराती का विकास अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन जो हो जाएगा शौरसेनी, शौरसेनी में हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्राचंड अपभ्रंश के किस कवि, ब्राचंड अपभ्रंश से किस भाषा का विकास हुआ है? ब्राचंड अपभ्रंश से किस भाषा का विकास हुआ है? राजस्थानी भाषा का विकास हुआ है या फिर गुजराती भाषा का या फिर ओडिया या फिर सिंधी? इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सिंधी। ब्राचंड अपभ्रंश से भाषा का विकास जो हुआ है सिंधी भाषा का विकास हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असमिया भाषा का विकास अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? असमिया भाषा का विकास जो पूछा गया है किस विकास जो है अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? मागधी में हुआ है, अर्धमागधी में हुआ है, पैचासी में हुआ है या फिर ब्राचंड में हुआ है? तो इसका जो विकास हुआ है असमिया भाषा का वो हुआ है मागधी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश का भभूति किसे कहा गया? ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि अपभ्रंश का भभूति किसे कहा गया है? पुष्पदंत को कहा गया है या फिर शालिभद्र को कहा गया या फिर कनकामार मुनि को कहा गया या फिर धनपाल को कहा गया है? तो किससे कहा गया है? तो यह जो कहा गया है पुष्पदंत को कहा गया है। बहुत अच्छे से आप लोग भी, भी जानते होंगे। अपभ्रंश के भभूति जो है पुष्पदंत को कहा गया है और किसके द्वारा कहा गया होगा, सॉरी किसके द्वारा कहा गया है ये? तो डॉक्टर भयानी के द्वारा कहा गया है पुष्पदंत को अपभ्रंश का भभूति। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिद्ध कवियों की भाषा को सांध्य भाषा किसने कहा? सिद्ध कवियों की भाषा को सांध्य भाषा कहा गया है, तो यह किसने कहा था? हेमचंद्र ने या फिर अद्वय ब्रज तथा मुनिदत्त ने, फिर तीसरा है मेरु तंगु ने, चौथा है सुकुमार सेन। इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अद्वय ब्रज तथा मुनिदत्त ने कहा था सिद्ध कवियों को अप सिद्ध कवियों की भाषा को सांध्य भाषा, ठीक है, अद्वय ब्रज तथा मुनिदत्त ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिद्ध कवियों की भाषा को सिद्ध कवियों की भाषा का विकास अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? सिद्ध कवियों की भाषा का विकास जो है अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? नागर में हुआ है, पैशाची में हुआ है, अर्धमागधी में हुआ है या फिर महाराष्ट्री में हुआ है? तो सिद्ध कवियों की भाषा का विकास जो हुआ है अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? तो यह हुआ है अर्धमागधी में। इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिद्धों के प्रथम कवि हैं, तो सिद्धों के प्रथम कवि किसे माना गया है? कहनपा को माना गया है या फिर गुंडरीपा को माना गया है या फिर नागार्जुन को माना गया है या फिर सरप्पा को माना गया है? तो सिद्धों के जो प्रथम कवि है ना वह है सरप्पा। हिंदी के भी प्रथम कवि इन्हीं ही माना गया है, सरप्पा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरप्पा को बंगला का प्रथम कवि किसने कहा? सरप्पा को बंगला का प्रथम कवि किसने कहा है? डॉक्टर बी भट्टाचार्य ने, डॉक्टर प्रबोध चंद्र बागची ने, डॉक्टर हरप्रसाद शास्त्री ने, डॉक्टर शहीदुल्ला ने। तो सरप्पा को बंगला का प्रथम कवि किसने माना है? देखिए सिद्धों का प्रथम कवि तो सरप्पा है ही, लेकिन सरप्पा को बंगला का भी प्रथम कवि माना गया है। तो किसने माना है? तो डॉक्टर बी भट्टाचार्य ने माना है सरप्पा को बंगला का प्रथम कवि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रज भाषा अवधि आदि में मनु, मन, करुण, कारण, अंगु, अंग, चलु आदि रूप मिलते हैं, तो इनमें से किसकी देन है? संस्कृत की देन है यह भाषा, या फिर प्राकृत की देन है, या फिर अपभ्रंश की, या फिर पाली की? तो यह जो है अपभ्रंश की देन है। हम लोग पिछले वीडियो में भी देखे थे, थोड़ा सा डिटेल जब हम लोग परिचय कर रहे थे सारी भाषाओं का, आर्य भाषा, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा, प्राचीन भारतीय आर्य भाषा और आधुनिक आर्य भाषा, तो उसमें ये बात आई थी। तो ब्रज भाषा अवधि में जो मनु, मन, करुण, अंगु, चलु आदि के रूप जो मिलते हैं या किसकी देन है? तो अब ये अपभ्रंश की देन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश में किस कोटि के शब्दों का बहुमूल्य है? अपभ्रंश में किस कोटि के शब्दों का बहुमूल्य है, यानी कि सबसे ज़्यादा महत्व किस शब्द का है? तत्सम का है, तद्भव का है, विदेशी का है या फिर संकर शब्द का है? तो कौन सा शब्द का है? तो सबसे ज़्यादा जो है वह है कौन सा शब्द? तद्भव शब्द, ठीक है, क्योंकि तत्सम जो है वह संस्कृत की भाषा हो जाती है, विदेशी तो विदेश की भाषा हो जाती है, संकर जो भाषा है वो बिल्कुल अलग हो जाती है, और तद्भव जो है वह क्या है? हिंदी की भाषा है ना। तो यह तद्भव अपभ्रंश में जो शब्द मिलते हैं यानी शब्दों का जो बहुमूल्य है, महत्व है, वह तद्भव का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संस्कृत में संस्कृत के अस्थि शब्द का प्रयोग, संस्कृत के अस्थि शब्द का प्रयोग जो है अपभ्रंश में किस रूप में मिलता है? हस्ती में मिलता है, अहति में मिलता है, अये में मिलता है या फिर है में मिलता है? तो ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, अही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोंकणी भाषा किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? कोंकणी भाषा जो है किस कोंकणी भाषा किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? राजस्थानी से हुई है या फिर ब्राचंड से या फिर मागधी या फिर महाराष्ट्री? तो यह किससे हुई है? तो इसका ऑप्शन नंबर जो है सही हो जाएगा डी, महाराष्ट्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुष्पदंत की भाषा को मराठी की जननी किसने कहा है? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि पुष्पदंत की भाषा को मराठी की जननी किसने कहा है? नामी साधु ने कहा है, डॉक्टर याकोबी ने कहा है, डॉक्टर पिसेल ने कहा है या फिर डॉक्टर तागरे ने कहा है। तो किसने कहा है पुष्पदंत की भाषा को मराठी की जननी? तो यह जो कहा गया है, कहा गया है डॉक्टर तागड़े के द्वारा। ठीक है, ऊपर मैं एक आंसर जो बताई थी डॉक्टर तगाड़े उसमें लिखा हुआ है और डॉक्टर इसमें तागड़े लिखा हुआ है। ठीक है, तो सही उच्चारण जो होगा इसमें होगा डॉक्टर तगाड़े होगा, तागड़े नहीं। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा गलत हो गया है, तागड़े जो पहले लिखा हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपभ्रंश का सबसे लोकप्रिय छंद कौन सा है? अपभ्रंश का सबसे लोकप्रिय छंद कौन सा है? दोहा है, रोला है, छप्पई है या फिर चौपई है? तो अपभ्रंश का सबसे लोकप्रिय छंद जो माना गया है किसे माना गया है? तो दोहा को माना गया। ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, दोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय आर्य भाषाओं का उदय माना जाता है, तो कब से माना जाता है भारतीय आर्य भाषाओं का उदय? आठवीं शताब्दी के आसपास माना जाता है या फिर नौवीं शताब्दी के आसपास माना जाता है या फिर एक हज़ार ईस्वी के आसपास माना जाता है, यानी इनमें से कोई नहीं। जिसका ऑप्शन नंबर जो है सी सही हो जाएगा, एक हज़ार ईस्वी के आसपास माना जाता है आर्य भाषाओं का उदय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरानी हिंदी का उदय माना जाता है, तो पुरानी हिंदी का उदय कब माना जाता है, किससे माना जाता है? संस्कृत से माना जाता है, प्राकृत से माना जाता है, पाली से माना जाता है या फिर अवहट्ठ से माना जाता है। तो अभी तक हम लोग जो पढ़ रहे हैं हिंदी भाषा और उसका विकास ज़्यादा आपको देखने को मिला होगा अवहट्ठ ही देखने को मिला होगा। तो अवहट्ठ से पुरानी हिंदी का उदय माना जाता है। ठीक है, अवहट्ठ से। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवहट्ठ के कितने, अवहट्ठ के भेद हैं, तो कितने भेद हैं अवहट्ठ के? तो ऑप्शन नंबर ए है उपनागर, अभीरी और ग्राम्य, यानी कि अवहट्ठ के जो भेद है ना वो भेद जो हैं तीन भेद हैं। तो कौन कौन से भेद हैं? तो अवहट्ठ के भेद हैं ये उपनागर हैं, अभीरी हैं या फिर ग्राम्य है या फिर नागर है या फिर उपनागर है या फिर ब्राचंड है या फिर पूर्वी, मध्यवर्ती और पश्चिमी या फिर कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है सी सही हो जाएगा, पूर्वी, मध्यवर्ती और पश्चिमी, है ना। अवहट्ठ के भेद हैं जो यानी कि पूर्वी, मध्यवर्ती और पश्चिमी है, ये हैं अवहट्ठ के भेद। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवहट्ठ का कार्यकाल कब से कम माना जाता है? तो अवहट्ठ का कार्यकाल कब से कम माना जाता है? तो 500 ईसा पूर्व से 700 ईसा पूर्व तक या फिर 800 ईसा पूर्व से 1000 ईस्वी से थोड़ा पहले या फिर 850 ईस्वी से 1000 ईस्वी से थोड़ा सा पहले या फिर 900 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व या थोड़ी देर के बाद। इसका ऑप्शन नंबर जो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, 900 ईसा पूर्व से।
ग्यारह सौ ईसा पूर्व या थोड़ा बाद तक, क्योंकि इन सभी रचनाओं के बारे में, इन सभी के कार्यकालों के बारे में सही सही अनुमान लगाना बहुत ही मुश्किल होता है। तो इसलिए यह जो दिया गया है थोड़ा बाद या थोड़ा पहले, ये सब जो दिया गया ऑप्शन में, इसलिए कन्फ्यूजन के कारण, क्योंकि क्लियर नहीं है किसी चीज़ के बारे में, ठीक है। तो ये थे आज के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। और पिछले वीडियो में मैं एक सवाल पूछी थी, लेकिन पता नहीं शायद आप लोग देखे हैं या नहीं देखे हैं, उसका जवाब बहुत कम ही लोग दिए हैं। खैर कोई बात नहीं। तो चलिए आज का सवाल है कि महादेवी वर्मा को किस रचना पे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? महादेवी वर्मा को किस रचना पे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? ज़रूर से ज़रूर आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा। आप आंसर देते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। और अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक भी कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो इस दोस्तों को शेयर भी कीजिए। और मैं आपसे एक बात और कहूँगी कि आप इसे नोट भी करते जाइए। अगर आप नोट नहीं भी कर पाते हैं तो वीडियो को ही देख लीजिए, एक दो बार देखेंगे तो पक्का आपको याद हो ही जाएगा। अगर आप लिख लेते हैं फिर वीडियो को देखते हैं रिवीजन करने के लिए तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही अच्छे से आपको याद हो जाता है, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।